पर भी जाते हैं हम लोग चुनाव के दौरान, अमेठी हो, यूपी के अलग-अलग दूर दराज के इलाके जहां पर मूलभूत सुविधाओं की कमी होती है, किसी के घर में बल्ब नहीं होता है, कहीं पर शौचालय नहीं होता है, और अगर सरकार बनवा भी दे तो कई बार अवेयरनेस यानी कि जागरूकता की कमी होती है। टॉयलेट को स्टोरेज की तरह इस्तेमाल करते हैं और खेत में ही जाना पसंद करते हैं। वो जागरूकता लाने के लिए भी आपके कोई प्रयास हैं?
देखिए, कोशिश तो होती है, मतलब आ, आ, मैं भी सोशल मीडिया को यूज़ करने की कोशिश करता हूँ, अपने फेसबुक, अपना फेसबुक फैन पेज है या इंस्टाग्राम फैन पेज है, कोशिश करता हूँ लोगों को समझाने की ऐसी चीज़ें, मगर अल्टीमेटली आपको खुद जाना पड़ता है इन जगहों पे कि अगर आपको बहुत आ, कोई ऐसी जगह कॉज लगता है कि कोई आ, आपको मैं एक एग्जांपल देता हूँ, अभी आप दिल्ली का ही एग्जांपल ले लीजिए कि आ, आज एक बहुत बड़ा स्लम, इंडिया का सेकंड लार्जेस्ट स्लम है बवाना का, जहाँ पे मैं वो 6000 घर बना रहा हूँ। तो अगर आप वो स्लम का एरिया देखेंगे तो बहुत साल पहले अपने आपके Manish Sisodia जी ने एक फिल्म बनाई थी मेरे ऊपर, आ, उनका नाम था, फिल्म का नाम था मेरे अपने, और उन्होंने एक स्टोरी बनाई थी मेरी और मेरे 5 बच्चों की, आ, का प्यार था उनका। तो उस टाइम पे उन्होंने आ, ये बड़ा हाईलाइट किया कि बवाना में जो ड्रेनेज सिस्टम है नहीं है, तो हर घर एक नालियां लगी हुई हैं, नालियां हैं, 16-16 फीट की नालियां हैं, और उसमें अभी तक जानवर पड़े रहते हैं और डिजीज़ फैल रहा है। एवरी 5 घर में एक हैंडीकैप बच्चा है। तो मैं बड़ा स्ट्रांगली फील करता हूं इन चीज़ों के बारे। तो मैंने उस टाइम पे उन्होंने वो हाईलाइट किया। आज मेरी गुजारिश है फॉर एग्जांपल इस फोरम से, से आपने कहा एक अपील करने के लिए, तो आज, आज हमारे सिसोदिया जी पावर में हैं, तो आज अब उनको कर कुछ करना चाहिए उसके लिए। बवाना एक एरिया है जहां पे इस डे एंड एज में अगर कहीं पे हमें एक स्लम ड्वेलर के एक एरिया में अगर आप उनको एक ड्रेनेज सिस्टम नहीं दे पा रहे तो हमने क्या तरक्की करी है इंडिया में। सो हैविंग सेड that, मैं अपनी तरफ से हर फोरम यूज़ करता हूँ। अब मेरे को आ, कोई किसी भी, चाहे वो इंटरनेशनल फोरम हो या कहीं भी हो, तो मैं, मुझे, आ, मुझे तो एक बेसिक आदत है कि मैं चैरिटी का कोई कॉज पकड़ता हूँ जो मेरे को लगता है कि कोई लोगों के सामने लाना चाहिए। तो, आ, तो काफ़ी चीज़ें होती हैं जो आप नहीं कर पाते। अब जैसे आप, आप ड्रेनेज सिस्टम का एग्जांपल लीजिए कि अगर मैं उसको चेंज करना चाहूँ, जो मैं खुद करने को तैयार हूँ, मगर स्टेट ने मुझे बोला कि आप, ये स्टेट सब्जेक्ट है, आप इसको चेंज नहीं कर पाएंगे, हम करेंगे। तो मैंने कहा फिर करिए, मगर वो नहीं हुआ है। और मैं ये 15 साल से एक फाइट देख रहा हूं कि एक ड्रेनेज सिस्टम नहीं मिल पा रहा है दिल्ली में, जो हमारा कैपिटल है उसके साइड में एक बवाना में। सो हैविंग सेड that, कोशिश होती है हाईलाइट करने की इश्यूज को और कई बार एग्जाम्पल क्रिएट करता हूँ। आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, मैं एक कश्मीरी हिंदू हूँ तो बड़ा स्ट्रांगली फील करता हूँ about terrorism, against terrorism and so on. मगर मैं पाकिस्तान गया और मैंने पाकिस्तान में एक कैंसर वार्ड बनाया। इमरान खान साहब के अस्पताल में, शौकत खानम में मेरा एक वार्ड है 224, जिसमें कि हम बच्चों की कैंसर ट्रीटमेंट करते हैं। तो मैं एक एग्जाम्पल क्रिएट करके एक इंस्पिरेशन बनना चाहता था, बताना चाहता था लोगों को कि मैं जबकि कश्मीरी हिंदू हूँ, मेरे भी पेरेंट्स का घर ले गए हैं और ज़मीन चली गई है, मगर उसका जो बच्चा जो कैंसर से डील कर रहा है वो किसी भी देश का हो, कहीं का भी हो, उसकी पेन सेम होती है। तो मुझे लगा कि मुझे एक एग्जाम्पल बन के कुछ एक उस एरिया में भी काम करना चाहिए। तो कोशिश करते हैं और कई बार सक्सेसफुल होती है कोशिश, कई बार लोग हाईलाइट कर लेते हैं, कई बार नहीं, लोगों को फिर भी नहीं। जैसे मेरा ड्रेनेज वाला फाइट है, अभी तक मैं सक्सेसफुल नहीं हुआ हूँ।
चलिए, हम उम्मीद करते हैं कि आपकी कोशिश रंग लाएं। लेकिन सोनू, अ, हम सभी के जहन में ये, अ, आता है कि, अ, जेन्युइन कॉलर्स और फेक कॉलर्स, जिनको ज़रूरतमंद हैं और जिनको नहीं है, वो आपका गलत इस्तेमाल भी कर सकते हैं, उनको आप कैसे डिस्टिंग्विश करते हैं? ये एक, अ, चैलेंज है या इस चैलेंज को ओवरकम कर चुके हैं आप?
अ, ये हम लोग अभी पिछले करीबन दो साल से कर रहे हैं, तो अभी एक ऐसा बॉडी के अंदर स्कैनर आ गया कि जैसे आप देखते हो आपको पता चल जाता है कि कितना जेन्युइन है या नहीं। हमारे सब लोगों को भी ट्रेन किया गया। दूसरी बात यह है कि हम कभी किसी को पैसे नहीं देते, हम सिर्फ हॉस्पिटल्स को, अ, करीबन हम, अ, इस समय करीबन बाईस हज़ार बच्चे पढ़ा रहे हैं हम लोग। हम सिर्फ स्कूल्स को, सिर्फ कॉलेजेस को पेमेंट्स करते हैं, हॉस्पिटल्स को पेमेंट्स करते हैं, उनका इलाज करते हैं। तो लोगों को पता है कि यहाँ पे आपको फाइनेंशियल हेल्प कोई ऐसे लेने आएगा तो नहीं होगा, लेकिन तकलीफ कोई भी हो, कोई भी मेडिकल इमरजेंसी हो, we are there to take care.
नहीं, लेकिन, अ, सोनू, ये भी आप मानेंगे कि इंडिया में सिस्टम ऐसा है ना कि ज़रूरतमंद तक पैसा पहुंचते पहुंचते पैसा आधा या उससे भी कम रह जाता है।
जी।
वो ना हो, एकदम ट्रांसपेरेंसी रहे, क्या इसके लिए भी कोई कोशिश है आपकी?
नहीं, बिल्कुल है। मैं जैसे आपको बोला कि हम लोग पूरा जो जहाँ से टेस्टिंग से शुरू होके जहाँ तक पेशेंट छुटता नहीं, हमारे सब, अ, अ, you know channels बने हुए हैं, डॉक्टर्स।